So we move to the next card. अब ये जो कार्ड है इसमें आप कलर्स देखें तो बहुत ही सुंदर कलर्स हैं। ऐसा लग रहा है सारे कलर्स को एक पेंटिंग के फॉर्म में यूज किया गया है। कार्ड का नाम है creativity. जो फेमिनाइन फिगर हमें दिख रही है इस कार्ड के बीच में, ऐसा लग रहा है कि वो जैसे मदर अर्थ है, मतलब उनके जैसी क्षमता रखने वाली, क्योंकि एनर्जीज कैसी हैं, नर्चर करने की एनर्जीज। आप देखेंगे कमल भी खिल रहे हैं, हाथ पर से वो हरे पत्ते जा रहे हैं, जिस चीज को वो हाथ लगा रही हैं वहाँ पे वो अर्थी एलिमेंट, वो हरापन आ रहा है। तो यानी कि क्या है, अबंडेंस है। इस कार्ड का मतलब क्या है, ये कार्ड जिनके लिए आता है उनको किसी भी चीज की कोई कमी नहीं है, वो हर चीज से परिपूर्ण है। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं अबंडेंस है। दूसरी चीज हम क्या कर सकते हैं, क्या कह सकते हैं इनके केस में, आप देखिए कि चंद्रमा का क्रेसेंट दिख रहा है, देखिए यहाँ पर, ये देखिए, ये आप देख रहे हैं चंद्रमा का क्रेसेंट दिख रहा है। तो यानी कि ये इंसान की शख्सियत कैसी है, ये अपनी इंट्यूशन पे रिलाय कर सकते हैं, इनकी इंट्यूशन इन्हें सही गाइडेंस देती है। आप सिर्फ बालों में देखेंगे तो ऐसा लग रहा है जैसे तारों ने सजा रखा है ताज बालों से। तो इसका मतलब इनके ऊपर यूनिवर्सल या कॉस्मोस की ब्लेसिंग्स हैं। यहाँ से आप देखेंगे तो सूर्य का तेज भी आके इनके ऊपर ही रुक रहा है। तो इसका मतलब ये कार्ड जिसके लिए आया है उनकी पर्सनालिटी कैसी है, इंट्यूटिव है, वो दूसरों की सहायता करने से पीछे नहीं हटते हैं, उनको यूनिवर्सल ब्लेसिंग्स प्राप्त हैं, वो अपने मन को कंट्रोल कर सकते हैं कि किस दिशा में क्या करना है, उन्हें पता है ये सब चीजें। और जहाँ वो हैं वहाँ कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होगी। तो ऐसे लोगों को स्पेशली अगर ये कार्ड किसी फीमेल के लिए आता है तो उनको अगर उनके घर में अच्छी रिस्पेक्ट मिलेगी तो उस घर में हमेशा लक्ष्मी जी का वास होगा। कुछ कुछ लोगों के पैर ऐसे होते हैं कि वो जहाँ जाते हैं वहाँ पे शुभता आ जाती है। तो ये कार्ड ऐसे लोगों को सिग्निफाई करता है अगर हम सिर्फ पिक्चर से देखें, क्योंकि आप देखेंगे कि इसमें पूरी प्रकृति के रंग भरे पड़े हैं।
सारे रंग हैं, आप देखिए हर चीज है। अर्थ एलिमेंट क्या, वाटर एलिमेंट क्या, और सूर्य का तेज, चंद्रमा का इंट्यूशन भी मिल गई। फिर चक्रास के कलर्स आप देख सकते हैं सारे उसमें आ रहे हैं। तो बहुत ही बैलेंस्ड पर्सनालिटी का नंबर है। मोर ओवर ये जिनके लिए भी कार्ड आता है तो हम ये भी कहते हैं कि ऐसे लोग दूसरों का मार्गदर्शन कर सकते हैं। देखिए अब इसमें अगर आप देखेंगे तो डिवाइन लाइट, जो मैं कह भी रही थी आपसे कि सूर्य का तेज भी इन पर आके रुक रहा है, ये इस क्रिएटिव फोर्स को सराउंड कर रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि इनकी क्रिएटिविटी भी है, बहुत क्रिएटिव है ऐसे इंसान, टेक्निकली साउंड है। इनको एक अ, महारत हासिल है कि ये जो भी कार्य करेंगे वो कुशलता से करेंगे। इनको ज्ञान भी पूरा है, नॉलेज पूरी है। फिर ये क्या कर सकते हैं, ये एक ऐसी ऊर्जा है जिससे कुछ भी ये बना सकते हैं। अपनी क्रिएटिव, अपनी कल्पना को लेके ये कुछ भी कर सकते हैं, चाहे वो पेंटिंग है, चाहे सिंगिंग है। इस तरीके का वो कुछ भी करेंगे तो वो बहुत ही अच्छे से करेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट चीज क्या है कि हम अपनी क्रिएशंस खुद पोजेस नहीं करते। होता क्या है कि ना तो ये हमारी होती है, मतलब आप इसको ओन नहीं करते, क्रिएटिविटी आप कभी भी ओन नहीं करते। ये यूनिवर्सल ब्लेसिंग है जो आप तक आती है, ये आप तक, ये दूसरों के पास पहुँचती है, आप माध्यम बन जाते हैं इसे दूसरों तक पहुँचाने का। क्योंकि आपका इस पे कोई ऐसा अधिकार नहीं होता कि आप इसे दूसरों से छुपा लेंगे, नहीं छुपा सकते। असली क्रिएटिविटी वही है कि जो आप जब अपने सुप्रीम डिवाइन से जुड़ जाते हैं और तब वो उभर के बाहर आती है, तो वो असली क्रिएटिविटी होती है। और ये क्या है कि आपको एक अ, खुशी भी देती है, एक सुकून भी देती है, और दूसरों के लिए ये एक आशीर्वाद की तरह प्रूव होती है। क्रिएटिविटी बेसिकली एक ऐसी क्वालिटी है जो आपकी हर कार्य को एक नया रूप दे देती है। एक एटीट्यूड है, एक आपकी अंदरूनी सोच है जो बाहर उभर के आती है। अब हर कोई इसको पोजेस नहीं करता। देखिए होता क्या है, क्रिएटिविटी हर माध्यम से दिखाई जाती है। कुछ लोग जब अ, खाने की प्लेट लगाते हैं तो वो भी वो इतने तरीके से और इतने अ, सही अ, हर चीज माप के डालते हैं और इतनी सुंदर थाली सजा देते हैं, तो दैट इज आल्सो क्रिएटिविटी।
कई लोग स्केचिंग करते हैं तो जिस तरीके से वो स्केचिंग करते हैं, तो आपको देखकर आप एकदम मंत्रमुग्ध हो जाएँगे कि ये चीज आपको बाँध रही है, अपनी ओर आकर्षित कर रही है। वो creativity है। कई लोग रंगों से बहुत अच्छा उबार लेते हैं। कई लोगों को क्या होता है कि वो आपके टेस्ट के साथ करते हैं, जो हम इतने बड़े बड़े शेफ्स देखते हैं, तो ये उनकी creativity है, उनकी कला है। और ये स्वाद भी आप देखेंगे हर किसी के हाथ में नहीं आता। कुछ लोगों के हाथ का अलग ही होता है कि वो कुछ भी बनाएँगे और आपको उसमें अच्छा लगेगा खा के। तो ये वैसी वो भी एक कला है, एक creativity है। और अगर हर किसी के पास वो सेम होता, तो पहली चीज तो ऐसा होता ही नहीं है। कुछ लोग इससे ब्लेस्ड होते हैं और कुछ लोगों का क्या होता है कि उनके अलग अलग स्ट्रीम्स में creativity दिखती है। हर कोई एक अच्छा डांसर नहीं हो सकता, कोई अच्छा पेंटर नहीं हो सकता, कोई अच्छा शेफ नहीं हो सकता। तो आप जो भी करें आप उस काम को एंजॉय करें। जब आप उस काम में पूरे रम जाते हैं, अपने आप को पूरा समर्पित कर देते हैं, तो एक्चुअली आप वो डिवाइन से कनेक्ट हो जाते हैं। कभी कभी क्या होता है आप देखेंगे कुछ लोग अपनी कला में इतने लीन हो जाते हैं कि अगर वो कुछ स्केचिंग भी कर रहे हैं ना, तो वो उसी धुन में रमे हुए हैं, वो उसी को करते जा रहे हैं, उन्हें दीन दुनिया से कोई मतलब नहीं, आप बुलाएँगे भी तो शायद वो नहीं सुनेंगे। तो वो क्या है कि उन्होंने अपने आप को पूरा सरेंडर कर दिया उस कला में। फिर जो उभर के आएगा वो एक मास्टरपीस आएगा, क्योंकि उस समय वो डिवाइन से कनेक्ट हो गए, डिवाइन सुप्रीम से कनेक्ट हो गए। तो जो भी आएगा वो एक अलग ही चीज आएगी, एक मास्टरपीस उभर के आ जाएगा। तो ये चीज है, आप जितना क्रिएटिव है उतना ज्यादा आपकी पर्सनालिटी निखरती जाती है, क्योंकि आप बार बार डिवाइन की शरण में पहुँच जाते हैं। आप देखेंगे जो लोग प्रोफेशनली डांस प्रैक्टिस भी करते हैं, उनके चेहरे पे एक अलग सी चमक होती है, जो पूरी तरह से विलीन हो जाते हैं। आप देखेंगे क्या होता है कि डांस करते करते फिजिकली चाहे उनकी एज बढ़ रही हो चाहे कुछ भी है, लेकिन उनका चेहरा एक अलग ही ग्लो देता है, एक अलग ही चमक देता है। सो व्हाट इज दैट कि वो हर क्रिएटिव सिनेरियो में, क्योंकि यहाँ पे भी क्या होता है कि जब भी वो डांस करते हैं तो वो नटराज जी को वर्शिप करते हैं, जो कि शिव जी का ही एक स्वरूप है। तो कोई भी कला, कोई भी creativity जब हम करने जाते हैं तो वहाँ हम डिवाइन से कनेक्ट कर जाते हैं और उसी की वजह से हम हर चीज को परफेक्शन से कर पाते हैं। जितनी भी रिलीजन्स हैं उन सब में ये माना गया है कि जो ईश्वर है वो भी एक क्रिएटर है।
तो creativity कहाँ से आती है? वो वहीं से आती है। और जब आपकी creativity खत्म हो जाती है, जब आपको ऐसा लगता है कि अब आप क्रिएट नहीं कर पा रहे, तो फिर क्या होता है कि तब वो क्रिएट करते हैं, वो डिवाइन सुप्रीम आपके माध्यम से क्रिएट करते हैं, क्योंकि आप पूरा उनके साथ कनेक्ट हो चुके होते हैं। तो आप एक ऐसे क्रिएटर बनिए, क्योंकि जो क्रिएटर होता है वो सबसे ज्यादा उनके करीब होता है। तो ऐसे इंसान, अगर आप किसी की पर्सनालिटी इस कार्ड से डिस्क्राइब करेंगे तो पर्सनालिटी क्या है? High in creativity, financially abundant, और इन पे ब्लेसिंग्स हैं डिवाइन की, क्योंकि ये चीज तो हमें कार्ड की पिक्चर ही बता रही है। ऐसे लोगों को अगर उनकी फैमिली में रिस्पेक्ट मिलती है तो उनकी फैमिली भी उनके साथ ग्रो करती है, क्योंकि जहाँ डिवाइन को एक अलग तरीके से पूजा जाता है, एक अलग तरीके से उन्हें उनकी साधना होती है, वहाँ लोग ग्रो करते हैं, क्योंकि वो सब एक मत होकर चलते हैं ना, तो सन्मति आ जाती है। तो जहाँ सन्मति है तो वहाँ तो समृद्धि आएगी आएगी। तो इस तरीके से हम इसको मान के चलते हैं। तो ये कार्ड जहाँ भी आए, अगर कोई अपने काम से रिलेटेड पूछ रहा है तो वो अपने काम में creativity दिखाएँगे, उन्हें एक्नॉलेजमेंट भी मिलेगा, उन्हें आगे इसमें प्रोग्रेस भी मिलेगा। और अगर किसी की इंडिविजुअलिटी या पर्सनालिटी पे बेस्ड आता है तो वो आपको मैंने बता ही दिया। अभी इस कार्ड से रिलेटेड कोई भी question before we move on to the next?
बहुत ही सुंदर बताया मैम, बहुत सुंदर। Can really correlate.
The card in itself is very beautiful.
Excuse me ma'am, मुझे एक चीज़ पूछनी थी।
हम्म।
मैम, ये स्पाइरल्स और ये ट्रायंगल्स क्या रिप्रेजेंट करते हैं इसमें?
देखिए, spiral is the ongoing cycle, और ट्रायंगल्स जब आप देखते हैं तो दे रिप्रेजेंट एनर्जी। लाइक आपने केमिस्ट्री में जब इक्वेशंस लिखी होंगी तो upward facing triangle it represents heat, right?
Yes ma'am.
है ना? तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो डाउनवर्ड फेसिंग है and it is green in colour, so that is coming down towards your root chakra, which shows financial sustainability, stability.
Okay ma'am, thank you.
Right?